वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the art of living के फैकल्टी Swami Vaishampayan जी की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। योग वशिष्ठ के अगले एपिसोड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। पिछले एपिसोड में ऋषि उस शिकारी को बहुत ही सुंदर तरीके से समझा रहे थे कि जो हम स्वप्न देखते हैं वो वास्तविकता कैसे बनती है, और उसके साथ-साथ एक बहुत सुंदर विश्लेषण हमने सुना कि यह चेतना में सृष्टि की उत्पत्ति कैसे होती है और फिर से विलय या उस सृष्टि का प्रलय कैसे हो जाता है। उसके लिए उन्होंने एक सुंदर एग्जाम्पल दिया था कि आप सोए हो, स्वप्न देख रहे हो, स्वप्न में हजारों वस्तुएं पदार्थ बन गए और फिर आप जब गहरी नींद में चले जाते हो तो वह सारे पदार्थ, वह स्वप्न की सारी चीज़ें विलुप्त हो जाती है। बिल्कुल वैसे ही इस असीम चेतना में होता है, जिसे हम सृष्टि का उदय होना और फिर सृष्टि का प्रलय हो जाना कहते हैं। आगे देखते हैं, ऋषि ने कहा जो जो अस्तित्व में है और जो जो अस्तित्व में नहीं है वह स्वप्नवत अनुभव है। जब यही सच्चाई है तो बद्ध कौन है और मुक्त कौन है? स्वप्न में जो भी हम देख रहे हैं वो अस्तित्व में है या नहीं है? वो अस्तित्व में है तभी भी वह स्वप्न की सच्चाई है, और वो अस्तित्व में नहीं है तभी भी वह स्वप्न की ही सच्चाई है। तो फिर मुक्ति क्या है, बंधन क्या है, बंधन में कौन है, मुक्त कौन है, अगर सब कुछ स्वप्न की सच्चाई है तो? जिस प्रकार आकाश में बने बादल सदा अपना आकार और रूप बदलते हैं, उसी प्रकार यह दृश्य संसार भी सदा परावर्तित होता रहता है। जैसे आकाश में आपने देखा है बादलों को, वो अपना आकार बदलते रहते हैं ना, हवा की वजह से जो भी वो बार-बार अलग रूप लेते हैं, वैसे ही इस दृश्य संसार में भी परावर्तन शाश्वत है, हमेशा यह दृश्य संसार बदलता रहता है। अज्ञानवश ही यह स्थायी और अपरिवर्तनशील प्रतीत होता है। स्थायी लगता है यह संसार, तो ऐसे लगता है एकदम शाश्वत है, ऐसे ही है, न बदलने वाला है। उसका कारण है अज्ञान। अज्ञान की वजह से स्थायी यानी परमानेंट लगता है, न बदलने वाला लगता है। इस असीम आकाश में असंख्य लोक है। किसी एक व्यक्ति को जिस संसार का अनुभव होता है वैसा अनुभव दूसरे व्यक्ति को नहीं होता। इस असीम आकाश में अनंत लोक है। एक व्यक्ति को जैसा अनुभव होता है जरूरी नहीं दूसरे को भी वैसा अनुभव हो।
कुएं, झील और समुद्र में रहने वाले मेंढकों का अनुभव एक दूसरे से अलग-अलग होता है। जैसे कुएं में या झील में, सागर में मेंढक रहते हैं, काफी सारे मेंढक, एक जैसे अनुभव करता है, सभी वैसे अनुभव करते हैं क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं। हर एक का अपना पर्सनल एक्सपीरियंस होता है। उसी प्रकार इस संसार में रहने वाले लोगों का भी बिल्कुल अपना पर्सनल एक्सपीरियंस होता है। वे एक दूसरे के ज्ञान के भागी नहीं बनते। एक ही घर में सोने वाले लोग भिन्न-भिन्न स्वप्न देखते हैं और भिन्न-भिन्न लोगों के जीवन का अनुभव प्राप्त करते हैं। बिल्कुल उसी प्रकार एक घर में फैमिली मेंबर्स काफी सारे होते हैं, वो जब रात को सोते हैं एक ही स्वप्न देखते हैं क्या? नहीं, वह अलग-अलग स्वप्न देखते हैं, अलग-अलग स्वप्नों में अलग-अलग लोगों का अनुभव करते हैं। इसी प्रकार एक ही आकाश में कुछ लोग भिन्न-भिन्न होते हैं और कुछ के नहीं भी होते। यह सब रहस्यपूर्ण और दक्षतापूर्ण कार्य असीम चेतना में ही होता है। तो एक ही स्थान में रहने वाले लोग बहुत भिन्न-भिन्न होते हैं और ये सब रहस्यपूर्ण तरीके से ढंग से चल रहा है। कहाँ पे? उस असीम चेतना में। चेतना में किसी चीज को धारण करने की शक्ति भी होती है। इस प्रकार धारण की हुई धारणा को संस्कार कहते हैं। चेतना में किसी चीज को धारण करने की शक्ति होती है। संस्कार क्या है? बहुत सुंदर यहाँ पे कहा। चेतना की एक उपलब्धि है, एक उसकी शक्ति है, एक ताकत है, वो चीजों को धारण कर सकती है। जैसे चेतना में किसी चीज की धारणा हो जाती है, उसी को संस्कार कहते हैं। एक इंप्रेशन की तरह, एक प्रतिबिंब की तरह वह उसमें बस जाती है। परंतु जब इस बात का बोध होता है कि धारणा का परावर्तन असीम चेतना में होता है, तो यह भी स्पष्ट हो जाता है कि स्वतंत्र वह कोई संस्कार नहीं है। जब बोध हो जाता है कि धारणा का परावर्तन भी असीम चेतना में ही हो रहा है, यह जो संस्कार बना है उसका परावर्तन, उसका रिफ्लेक्शन, वो भी असीम चेतना में ही अगर दिख रहा है, तो फिर यह भी स्पष्ट हो जाता है कि संस्कार कोई अलग नहीं है, वो भी धारणा, वो, वो भी चेतना ही है। स्वप्न में पूर्व स्मृति नहीं होती, वरन उन पदार्थों का अनुभव होता है जो प्रस्तुत क्षण में अनुभव किए जाते हैं। कोई स्वप्न में उसी प्रकार अपनी मृत्यु का भी अनुभव कर सकता है और उन पदार्थों से मिलते जुलते पदार्थ भी देख सकता है जिन्हें उसने पहले देखा होता है।
कोई स्वप्न में अपने मृत्यु को भी अनुभव कर सकता है, या पहले किसी पदार्थों को देखा है उससे मिलते जुलते पदार्थों का भी अनुभव कर सकता है। आरंभ में यह सृष्टि अविभक्त चेतना के दर्पण के परावर्तन के सदृश होती है, अतः यह चेतना से भिन्न नहीं होती। ब्रह्म ही इस संसार के रूप में प्रकाशित होता है, यह कुछ नया नहीं। इसका प्रभाव ही है इसका कारण। प्रभाव से पहले कारण मौजूद था और प्रभाव के समाप्त होने जाने के बाद भी सदा मौजूद रहेगा, क्योंकि कारण अपना प्रभाव उत्पन्न करने में सक्रिय है, इसी को संस्कार कहते हैं। तो संसार, संस्कार की व्याख्या दे रहे हैं। कारण अपने प्रभाव को उत्पन्न करने में सक्रिय है। कॉज जो है, रीजन जो है, वह अपने प्रभाव को उत्पन्न करने में सक्रिय है। वो समाप्त, अपना प्रभाव के समाप्त हो जाने के बाद भी सदा मौजूद रहेगा। कारण पहले मौजूद था और उसके बाद भी मौजूद रहेगा, क्योंकि उसके भीतर वह कारण उत्पन्न करने की काबिलियत है, वो सक्रिय रहता है, तो उसके लिए ही उसे संस्कार कहते हैं। तो संस्कार का मतलब क्या? जिसके वजह से फिर से दोबारा वह सारी impression is the cause, impression is the reason, जिसके वजह से ये चेन रिएक्शन में संसार बनता रहता है। अलग-अलग चीजें वो बीज के वजह से फिर से निकल कर आती है। तो सिंपल ऐसे समझ सकते हैं कि वह बीज है, संस्कार वह बीज है जिसके वजह से पुनः पेड़ का, वृक्ष का निर्माण हो सकता है। यह हमारे चेतना के भीतर संस्कार ऐसा बीज है कि जिसके वजह से संसार का पुनः पुनः निर्माण होता रहता है। जो स्वप्न के आने से पहले अस्तित्व में थे, परंतु इस प्रकार प्रकाशित थे जिस प्रकार उसे पहले प्रकाशित होते हुए देखा गया है, तो वह संस्कार है। स्वप्न के आने से पहले अस्तित्व वही है, बीज है, और हमने देखा है कि वह बीज से वापस वह सृजन होता है। तो जो भी ऐसा है, स्वप्न के पूर्व जो मौजूद था और फिर से उसको हमने प्रकाशित सृजन होते हुए देखा, उसी को संस्कार कहा गया है। कोई बाह्य कारक संस्कार नहीं होते। देखे और अनदेखे पदार्थ चेतना में अव्यवस्थित होते हैं तो चेतना के प्रकाश में ही प्रकाशित होते हैं। चेतना उन सबका अनुभव करती है जैसे उसने पहले से देखा हो। जागृत अवस्था का संस्कार स्वप्न में उत्पन्न होता है, परंतु स्वतः जागृत अवस्था में उसे पुनः उत्पन्न किया जाता है। परंतु जो सच्चाई को जानते हैं वे कहते हैं कि वस्तुतः वे उस स्थिति में उत्पन्न हुए थे जो जागृत अवस्था प्रतीत होती है, परंतु जो जागृत अवस्था नहीं है।
जागृत अवस्था का संस्कार स्वप्न में उत्पन्न होता है। जागृत अवस्था में जो संस्कार होता है वो स्वप्न में उत्पन्न होता है, परंतु स्वतः जागृत अवस्था में उसे पुनः उत्पन्न किया जाता है। वो स्वप्न में उत्पन्न होता है लेकिन उसकी उत्पत्ति पुनः कहाँ होती है? यानी ऐसे समझो कि स्वप्न में बीज गिरता है और जागृत अवस्था में वह बीज फलीभूत होता है। परंतु सच्चाई को जानते हुए कहते हैं वस्तुतः उस स्थिति में उत्पन्न होता है जो जागृत अवस्था प्रतीत होती है, परंतु जागृत अवस्था नहीं है। वो जो बीज जो फलीभूत हुआ है वह प्रतीत होता है जागृत अवस्था में है, लेकिन वह जागृत अवस्था नहीं होती। जैसे वायु में अनायासी गति उत्पन्न होती है, उसी प्रकार चेतना में धारणाएं भी अनायास उत्पन्न होती है। अनायास, उसका कोई कारण नहीं है, कोई मूल नहीं है, अनायास ही धारणा उत्पन्न होती है चेतना में, जैसे वायु में गति उत्पन्न होती है। संस्कारों को उन्हें उत्पन्न करने की आवश्यकता ही नहीं। धारणाएं जो उत्पन्न होती है, ऐसे नहीं समझना कि संस्कारों की वजह से हो रही है। संस्कारों को उनको उत्पन्न करने की आवश्यकता नहीं, उसके पहले ही वह उत्पन्न हो जाते हैं। जब हजारों वस्तुओं का अनुभव चेतना में उत्पन्न होता है तो उसे सृष्टि कहते हैं, और हजारों वस्तुओं का अनुभव चेतना में समाप्त हो जाता है उसी को प्रलय कहते हैं। हजारों वस्तुओं का अनुभव चेतना में उत्पन्न होता है। जो भी कुछ देख रहे, समझ रहे, अनुभव कर रहे, सारी ऐसे पदार्थ, चीज, वस्तुएं, व्यक्ति, ये सब चेतना में जब हजारों के माध्यम में उत्पन्न होते हैं तो हम कहते हैं सृष्टि का उदय हुआ, सृष्टि की शुरुआत हुई, नींव हुई। और फिर ये सारा इसी चेतना में जब लय हो जाता है, मिल जाता है, लुप्त हो जाता है, तो हम कहते हैं सृष्टि में प्रलय हो गया। <laughs> इंटरेस्टिंग चल रहा है सारा। तो आज के लिए तो यहीं पर रुकते हैं। इससे जुड़े हुए अगर आपके मन में कोई प्रश्न उठते हैं कुछ, तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखना। बाकी आगे के एपिसोड में देखते हैं और क्या होता है। तब तक के लिए जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।